Hello and welcome to Dkguru tutorial. कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ हरियाणा से निकले PhD admission notification के बारे में। लेकिन इस नोटिफिकेशन को डिटेल में डिस्कस करें उससे पहले मैं आपको एक अपडेट दे देता हूं, निकल कर आया है अनअकैडमी से। दोस्तों, अगर आप भी ugc net का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपके लिए एक बहुत ही शानदार बैच लॉन्च किया गया है अनअकैडमी की ओर से, क्योंकि यहाँ पे आपको ugc net paper 1 और पेपर 2 का कंप्लीट प्रिपरेशन के साथ साथ एक ऐसा बैच मिलने वाला है जहां पे आपको 20 दिनों में वैसे टॉपिक्स कवर कराए जाएंगे जो कि 100% श्योर शॉट है एग्जाम में आने के लिए। दोस्तों, आपको बता दें, अगर आपका सब्जेक्ट कॉमर्स है तो आप ज्वाइन कर सकते हैं इस बैच को, क्योंकि यहाँ पे 20 दिनों में वैसे टॉपिक्स को कवर कराया जा रहा है तलवीर सिंह के द्वारा, जो कि 100% आने की संभावना है ugc net exam में। लेकिन आपको बता दें, ये सिर्फ ugc net paper 2 commerce के लिए बैच है। यहाँ पे आप ज्वाइन कर सकते हैं और कॉमर्स का जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है उसको 20 दिनों में कवर कर सकते हैं। इसके अलावे एक बैच पेपर 1 के लिए भी लॉन्च किया गया है जो कि तलवीर सिंह ही बेसिकली कंप्लीट कराने वाले हैं। यहां भी 20 दिनों में वैसे सभी टॉपिक्स आपका कवर कराया जा रहा है जो कि 100% श्योर है ugc net exam में आने के लिए। जी हाँ, ये दो बहुत महत्वपूर्ण बैच लॉन्च हुआ है इस वक्त अनअकैडमी के ऊपर। फटाफट जाइए अनअकैडमी पे, खुद का एनरोलमेंट कीजिए और इस बैच का लाभ उठाइए। अगर अभी आप अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन लेते हैं और अगर आप Dkguru Tutorial का रेफरल कोड DKGURU10 जो कि यहाँ पे लिखा हुआ है, इसे यदि आप यूज करते हैं तो आपको मिल रहा है extra 10% off total subscription fee पे। जी हाँ दोस्तों, टोटल सब्सक्रिप्शन फी जितना भी होगा उसमें 10% ऑफ कर दिया जाएगा अगर आप DKGURU10 referral code use करते हैं तो फटाफट जाइए अनअकैडमी पे और ज्वाइन कीजिए इस दो इंपॉर्टेंट बैच को और अपनी प्रिपरेशन को एक नई ऊंचाई दीजिए। दोस्तों, अब बात कर लेते हैं उस PhD admission notification का जो निकल कर आया है सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ हरियाणा से। दोस्तों, इस नोटिफिकेशन को पढ़ने के लिए सबसे पहले आपको आना होगा सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ हरियाणा का ऑफिशियल वेबसाइट पे। जैसे ही आप यहां पे आते हैं, आपको स्क्रॉल करते हुए थोड़ा सा नीचे आना है। यहां पे आपको देखने को मिलेगा online application for admission to PhD program. इसके ऊपर आपको सीधे क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप इसको क्लिक करते हैं, यहां पे आपको 5 लिंक देखने को मिलेगा जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। सबसे पहला लिंक के थ्रू आप सीट मैट्रिक्स देख सकते हैं, यानी कि किस सब्जेक्ट में कितना वैकेंसी है। दूसरा लिंक के थ्रू आप एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देख सकते हैं कि आखिरकार वो कौन स्टूडेंट हैं जो इस फॉर्म को भर सकते हैं।
तीसरा वाला लिंक पे क्लिक करके आप एडमिशन संबंधित रूल देख सकते हैं। चौथा वाला से जनरल इंस्ट्रक्शन पढ़ सकते हैं। पांचवा वाला से आप फी स्ट्रक्चर देख सकते हैं। सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूं सीट मैट्रिक्स, यानी कि किस सब्जेक्ट में कितना वैकेंसी निकलकर सामने आया है। जैसे ही आप उस लिंक पे क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरीके का एक PDF open हो जाएगा, जहां पे आप देख पाएंगे टोटल सीट्स यहां पे दिया हुआ है, सब्जेक्ट का नाम या डिपार्टमेंट यहां पे दिया हुआ है और किस कैटेगरी से कितना वैकेंसी हो आप इस सारे कॉलम में देख पाएंगे। सबसे पहले यहां पे बायोकेमिस्ट्री में देख सकते हैं, बायोटेक्नोलॉजी में देख सकते हैं, केमिस्ट्री में देख सकते हैं। इसी तरीके से आप नीचे स्क्रॉल करते हुए आएंगे तो लगभग लगभग सभी विषयों का यहाँ पे आपको बेसिकली सीट देखने को मिल जाएगा। आप इस PDF को डाउनलोड करके देख सकते हैं। टोटल जो सीट निकलकर सामने आया है वो है 166, यानी कि 166 यहाँ पे सीट निकल कर आया है PhD admission के लिए। अगर बात करें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया का, तो यहाँ पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया ओपन हो जाएगा, जहां पे आपको ये देखने को मिलेगा कि अगर आप पीजी में 55% मार्क्स ला कर रखे हैं तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। इसके बाद अगर आप एडमिशन रूल वाले लिंक पर क्लिक करते हैं तो यहां पे आपको बहुत सारे एडमिशन रूल्स देखने को मिल जाएगा इस PDF file में। ये देखिए एडमिशन संबंधित यहां पे सारे के सारे रूल्स दिए हुए हैं, इसको भी आप एक बार जरूर पढ़ लीजिएगा। उसके बाद यहां से आप जनरल इंस्ट्रक्शन और यहां पे आप फी स्ट्रक्चर पढ़ सकते हैं। जैसे ही आप इन सभी को पढ़ लें उसके बाद आप स्क्रॉल करते हुए नीचे आए, यहां पे देखिए click here to apply online, इसके ऊपर आप सीधे क्लिक कर दें। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे आपके सामने वो एप्लीकेशन फॉर्म खुलकर सामने आ जाएगा, जिसके थ्रू आप इस फॉर्म को भर सकते हैं और एडमिशन पा सकते हैं। आपको बता दें ये एक सेंट्रल यूनिवर्सिटी है, ए ग्रेड यूनिवर्सिटी है, बहुत ही शानदार यूनिवर्सिटी है, जानदार यूनिवर्सिटी है। अगर आपको PhD करना है तो इस तरीके के विश्वविद्यालय से कीजिए, जहां भी आप इसका डिग्री लेकर जाएंगे लोग कहेंगे हाँ आप अच्छे जगह से PhD किए हैं। चलिए, thank you very much. आप देख रहे थे DK Guru tutorial.